तो इस वीडियो में आज हम लोग देखेंगे इंडस्ट्रीज में कितने टाइप का maintenance किया जाता है और कौन सा कौन सा उसका टाइप रहता है। ठीक है, देखिए डिफरेंट टाइप का इंडस्ट्रीज है, हर हर इंडस्ट्रीज में अपने सिस्टम से अपने तरीका से maintenance करते हैं सब लोग। ठीक है, लेकिन उसके अंदर पे कुछ ऐसा maintenance है जो कि हर प्लांट पे हर industry में सेम होता है। ठीक है, तो वही maintenance क्या क्या है आज हम लोग देखने वाले हैं। तो बेसिकली एक चीज़ समझ लेते हैं कि maintenance क्या होता है। मान लीजिए कोई भी मशीन है, कोई भी मोटर्स है, ख़राब हो गया है, तो उसको हम लोग को ठीक करना है, repairing करना है, कुछ उसको मतलब जैसे भी करके उसको रेडी करना है, तो उसको बेसिकली maintenance बोला जाता है। वीडियो बहुत ही छोटा होने वाला है, एंड तक देखिएगा, बहुत ही यूजफुल वीडियो होने वाला है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पंकज और आप लोग देख रहे हैं the Engineering Waley YouTube channel. तो फिर चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो maintenance जो है दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट जो है प्लान maintenance और एक जो है अनप्लान maintenance. अभी प्लान maintenance क्या है, अनप्लान maintenance क्या है। प्लान maintenance जो ये है, मान लीजिए कोई भी मशीन्स है, कोई भी ऐसा सिस्टम है, हम लोग प्लानिंग करके रखे हैं, सोच के रखे हैं, उसको हम लोग को maintenance करना है, ये हो गया प्लान maintenance.
अभी अनप्लान maintenance क्या होता है, देखिए अगर कोई भी मशीन हो गया, कोई भी मोटर हो गया जो चल रहा है, हम लोग सोचे नहीं उसको maintenance करना है, लेकिन वो चलते चलते ख़राब हो गया है, Breakdown हो गया है, तो उस कंडीशन में हम लोग उसको maintenance करना पड़ रहा है, तो उसको बोला जाता है अनप्लान maintenance.
तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं प्लान maintenance के अंदर क्या क्या आते हैं। तो सबसे पहले प्लान maintenance के अंदर आते हैं preventive maintenance, corrective maintenance, predictive maintenance, proactive maintenance.
और अनप्लान maintenance के अंदर में आते हैं Breakdown maintenance.
पहले हम लोग देखते हैं preventive Maintenence के अंदर क्या क्या आते हैं। उसके अंदर में आते हैं डेली maintenance हो गया, वीकली maintenance हो गया, मंथली वाला हो गया, उसके बाद क्वार्टरली maintenance हो गया, शेड्यूल वाइज maintenance हो गया, आवरली maintenance हो गया। तो उसके अंदर पे ये सब maintenance आते हैं। इसका कुछ example देख लेते हैं। देखिए मान लीजिए कुछ कोई भी एक मोटर है, ठीक है, उसमें हम लोग क्या करेंगे, डेली जाके उसका वाइब्रेशन देखेंगे, उसका क्लीनिंग देखेंगे, उसका टेम्परेचर क्या है, ऐसे हम लोग देखेंगे। मतलब वो जो मोटर है इन फ्यूचर में जाके Breakdown ना हो, तो उस कंडीशन में जो जो हम लोग चेक करना चाहिए वो हम लोग चेक करते रहते हैं। ठीक है, इसको preventive Maintenence बोला जाता है। मतलब कोई भी मशीन Breakdown ना हो, हम लोग Breakdown नहीं होने देंगे, तो उसको बेसिकली preventive Maintenence बोला जाता है। अभी नेक्स्ट देखते हैं corrective Maintenence. Corrective Maintenence क्या होता है, मान लीजिए कोई भी मोटर या कोई भी मशीन चल रहा है, ठीक है, हम लोग उसमें जाके रनिंग में हम लोग उसको टेस्ट करेंगे। ठीक है, जैसे कि हम, हम लोग चेक करेंगे कि मोटर में वाइब्रेशन तो नहीं है और ज़्यादा टेम्परेचर तो नहीं है। अगर कुछ मतलब उसमें कुछ इम्प्लीमेंट कर सके हम लोग, जो वाला मशीन है, मतलब रनिंग कंडीशन हम लोग देख के रख देंगे ना, ये वाला मोटर या मशीन जब बंद होगा तो इसमें हम लोग ये वाला चीज़ इम्प्रूवमेंट करेंगे तो इसका जो इसका जो इफिशियंसी और भी बढ़ जाएगा, इसका लाइफ भी बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इसका मीन्स होता है corrective Maintenence. इसका और एक example समझते हैं। मान लीजिए आप कोई भी एक मोटर मोटर में maintenance करने के लिए गए हैं, ठीक है, टेक्नीशियन हो गया या तो इलेक्ट्रीशियन हो गया, maintenance करने के लिए गया है। अभी जाने के बाद वो एक मोटर में maintenance कर रहा है, लेकिन उसका साइड में एक मोटर मान लीजिए चल रहा है, मतलब रनिंग कंडीशन पे है, उसमें अगर कुछ वो गलत दिखता है, कल गलत अगर कुछ दिखता है, जो हमारा जो इलेक्ट्रीशियन है, जो टेक्नीशियन है ना, मतलब इसको इम्प्रूवमेंट करना चाहिए, इसमें ये वाला मोटर में ये प्रॉब्लम है, मतलब एक मोटर में काम करने गया है, दूसरा मोटर में प्रॉब्लम आ गया है, तो उसको ठीक करके आ गया,
तो उसको corrective Maintenence बोला जाता है।
अभी समझ लेते हैं Predictive Maintenence क्या होता है। Predictive Maintenence ऐसा maintenance है जो कि हम लोग रनिंग कंडीशन में उसको देखते हैं, जैसे कि टूल्स के माध्यम से, मान लीजिए एक मोटर है, ठीक है, टूल्स के माध्यम से हम लोग उसमें चेक करेंगे, वाइब्रेशन चेक करेंगे, टेम्परेचर चेक करेंगे, उसके बाद बेयरिंग का साउंड चेक करेंगे, ठीक है। तो रनिंग कंडीशन में जो टूल से मेजरमेंट किया जाता है उसको Predictive Maintenence बोला जाता है। मतलब जो टूल से अगर मान लीजिए कोई भी मोटर का वाइब्रेशन है, हम लोग चेक करें मुझे वाइब्रेशन मिला है, तो टूल से तो हम लोग चेक कर लिए हैं, उसके बाद उसमें हम लोग कुछ इंप्लीमेंट करेंगे, वाइब्रेशन को ठीक करेंगे, तो उसको बेसिकली Predictive Maintenence बोला जाता है, जो कि टूल्स के माध्यम से मेजरमेंट करके हम लोग उसको maintenance में लेते हैं। अभी देख लेते हैं proactive Maintenence. अभी proactive Maintenence क्या है, देखिए proactive Maintenence एक टाइप का maintenance जो कि कंटिन्यूसली मॉनिटरिंग होता है, ठीक है। मान लीजिए कुछ ऐसा मशीन है, कुछ ऐसा कुछ डिवाइस है जो कि कंटिन्यूसली उसको मतलब रनिंग में ही उसको कंटिन्यूसली मॉनिटरिंग होता रहता है, ठीक है, तो उसको proactive Maintenence बोला जाता है। और proactive का और एक मीनिंग है, मान लीजिए कोई भी मशीन है जो चल रहा है तो वो इन फ्यूचर जाके Breakdown ना आए, ठीक है, तो हम लोग पूरा एक्टिव रह के उसको हम लोग ऑब्जर्व करेंगे, देखेंगे क्या चल रहा है क्या नहीं है, और मतलब उस कंडीशन में उसको प्रॉब्लम को सॉल्व कर देंगे, उसको बंद नहीं होने देंगे, तो उसको बोला जाता है proactive Maintenence. तो प्लान maintenance के अंदर में और एक कैटेगरी आता है शटडाउन maintenance. अभी शटडाउन maintenance क्या होता है, देखिए अगर शटडाउन मीन्स क्या होता है, कोई भी industry हो वो मतलब वन ईयर बाद या सिक्स मंथ बाद मतलब पूरा प्लांट बंद हो जाएगा। प्लांट बंद होने के बाद हर एक डिपार्टमेंट में हर एक जिस जिसका equipment है उसके ऊपर maintenance किया जाता है। मतलब प्लांट को बंद करने के बाद हम लोग उसको maintenance करते हैं, उसको शटडाउन maintenance बोला जाता है, ठीक है। मतलब पूरा बंद होगा वो खाली maintenance ही चलेगा एक दो महीना, तो उसको शटडाउन maintenance बोला जाता है।
तो अभी हम लोग नेक्स्ट देखते हैं अनप्लान maintenance. अनप्लान maintenance क्या है, कोई भी मशीन से मान लीजिए वो चल रहा है, ठीक है, सडनली वो कुछ कारण के चलते वो बंद हो गया, मतलब ब्रेक डाउन हो गया। मान लीजिए कोई भी एक मोटर है, मोटर के सामने कुछ गियर बॉक्स जो लगा रहता है, मान लीजिए गियर बॉक्स टूट गया है, ठीक है, उसके कारण हम लोग का जो प्रोडक्शन है वो बंद हो गया है, तो उसको ब्रेक डाउन बेसिकली बोला जाता है। मतलब एक मोटर अच्छे से सही से चल रहा है, सडनली बंद हो गया, ब्रेक डाउन हो गया है, तो उसको हम लोग उस हिसाब से maintenance करेंगे तो उसको Breakdown Maintenance बोला जाता है। आशा करता हूँ आप लोग को समझ में आ गया होगा कि industry में कितने टाइप के maintenance रहता है। और अगर आप ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। नेक्स्ट ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.